हैलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज MP बोर्ड में क्लास्टरल कमेश्टी का पेपर होने वाला है तो आज यूनिट सेविन वा यूनिट एट के सभी मैंत्वर प्रसने मैं आपको बताऊंगी तो वीडियो में लाश्चि होनिक बिन्यास है तो इसका आंसर हो जाएगा N-1D की पावर 1-10 N-S2 फिर दूसरा है मोहर लबड का सूतर है तो इसका आंसर है FeSO4NH4 का whole twice SO4 into 6H2O फिर तीसरा पॉइंट है मैग नीज की अधिक्तम आक्सिकरण अवस्ता है तो इसका आंसर है KMNO4 अगला कोस्चन है संक्रम तत्वों के रंगीन होने का कारण तो इसका आंसर है D कच्चकों में अयोगमिद एलेक्टरॉन अगला कोस्चन GC लवण का साइज सूत्र है तो इसका आंसर है K PLUS PTCL3 C2H5 छटा कोस्चन है DSP2 संक्रण का उधारण है तो इसका आंसर है NICN का whole 4 whole power minus 3 अगला कोस्चन है Greek node अभी करमक है तो ये है कार्व धात्विक योगिद अगला है मोहर लवड मोहर लवड होता है दिक लवड़ा फिर अगला है संक्र लवडों की सरचना का प्रिटबादर किया तो इसका आंसर है वर्नर ने फिर इसमें दिया है रिक्ति स्थानों की पूर्ति कीजिए तो पहला दिया है हीमोगलवीन आयरन का योगिख है तो इसमें भरना है संकर योगिख है दूसरा है ज्यामितिय समावेवतास्ट चतुस्वलकी जथा सर्कुलों दोनों में पाई जाती तो इसमें बराद जाएगा अस्ट फलकी ए फिर तीसरा है प्रस्फुटर प्रस्फुटन रोधी कार्भ धात्मिक योगिख का सूत्र c2 h5 का होलपौर फीवी है फिर अगला है एटी लीगेंड तो इसमें भरा भरा जाएगा सश्ट दन्तुर फिर अगला है डाई एथिल लिव्य मelक तत्व तत्व कहला थे लॉवराहना को सबस्थ कहां जाता है उब stylish प्रिश्मानतर संक्रमा कहते हैं आम यह का का कंते हूं तो उसमें मरा जाएगा उत्वे रक्स दोस्तों अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चले को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे हम कोई भी इंपोर्टेंट वीडियो डाले तो उसकी नोटिफिकेस सबसे पहले आपके पा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थाक्स पर बाचिंग वीडियो